हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ्ट टू थ्री वन फाइव। तो आज फिर से लेके आई हूँ आपके लिए बहुत सारे आइडियाज़ जो आपके बहुत काम आने वाले हैं और सभी के सभी आइडियाज़ मैंने पुराने घर में पड़ी चीज़ों से ही बनाए हैं। मार्केट से आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है, सभी आइडियाज़ आपको बहुत पसंद आएंगे। तो सारे वेस्ट मटेरियल से बने हुए आइडियाज़ हैं। मैं यूज़ करूँगी वेस्ट इस तरीके से polythene bags, waste shopping bag का इस तरीके से रोल होते हैं, पुराने कपड़े हैं हमारे पास, पुरानी bedsheet है, फॉर्म है पुरानी, बहुत सारी चीज़ों का मैं यूज़ करने वाली हूँ और अलग-अलग मैं इसमें बनाने वाली हूँ चीज़ें। तो I hope आपको कोई ना कोई आइडिया ज़रूर पसंद आएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से वाला आइडिया पसंद आया सबसे ज़्यादा। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट आइडिया में मैं यूज़ करने वाली हूँ देखिए इस तरीके के फॉर्म का, जिसे हम जनरली फेंक देते हैं डस्टबिन वगैरह में, पुराने सोफ़े कवर, पुरानी गद्दी, इसमें से इस तरीके की फॉर्म होती है। तो इसका हम यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले आपको इसे नाप लेना है, इतने इंच की भी आपकी गद्दी है उसमें थ्री इंच ऐड कर लेना है आपको। सेम ऐसे ही विड्थ वाइज जितनी है उसमें आपको थ्री इंच ऐड कर लेना है एक्स्ट्रा। तो ये हमारे इसी जो मैंने नापा उसी के हिसाब से मैंने कपड़ा कट कर लिया है, twenty four inch into twenty inch. अब हमें क्या करना है, ये ऊपर के लिए है तो नीचे के लिए एक और पीस कट करना है, उसे आपको थोड़ा सा एक तरफ से इस तरीके से फाइव इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो ऊपर वाले का नाप मैंने आपको बता दिया, नीचे वाला भी इसी तरीके से लेना है, बस फाइव इंच एक्स्ट्रा लेना है। अब ये जो बड़े वाला कपड़ा है इसे आपको बीच में से सेंटर में से कट करके अलग कर लेना है। तो ये मैंने कट कर लिया और जहाँ से आपने कट करके अलग किया है वहीं से आपको इसे फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ। तो देखिए दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा ली। अब जो हमने पहले पीस कट किया था वो ले लेते हैं, उसे रखते हैं और उसके ऊपर हमने ये जो बनाया है हमें उसे रखना है। सीधी तरफ आपको अंदर की तरफ रखनी है एक और उसके ऊपर दूसरा, ये देखिए, और आपको इसके चारों तरफ लगा लेनी है सिलाई। दोनों सीधी तरफ अंदर की तरफ, चारों तरफ सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए चारों तरफ सिलाई लगा ली। अब हमें कॉर्नर्स पे इस पे कट लगाना है वन इंच का। तो सिलाई से देखिए वन इंच का मैं इसमें मार्जिन ले रही हूँ। तो वन बाय वन इंच का मैंने ब्लॉक बना लिया। ऐसे ही सेम आपको चारों तरफ बनाना है और उसके बाद उसे कट कर लेना है। इससे हमारा साइड में इसका थोड़े से कॉर्नर्स बन जाएंगे, बेस अच्छा बनेगा साइड्स का। अब इन चारों कॉर्नर्स पे आपको इस तरीके से फ्लैट बिछाते हुए सिलाई लगा लेनी है। देखिए चारों कॉर्नर्स पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और ये हमारा कवर बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है, वॉशेबल। तो जब भी वॉश करना है अंदर से गद्दी को निकाल लीजिए और आप इसे वॉश कर सकते हैं। तो देखिए हमारी कितनी प्यारी गद्दी बन गई है बैठने के लिए। तो कहीं भी मंदिर वगैरह में बैठ रहे हैं तो आप इसे बैठने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सर्दियों में एज अ फ्लोर मैट इसे यूज़ कर सकते हैं, फ्लोर सोफ़ा। ये देखिए तो बैठने के लिए आप इस गद्दी का यूज़ कर सकते हैं, चेयर पे यूज़ कर लीजिए, कहीं भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जिस फॉर्म को आप फेंक देते हो उससे कितनी प्यारी हमारी गद्दी बन के रेडी हो गई है, बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल अच्छी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर टू। तो इसके लिए देखिए मैं यूज़ करने वाली हूँ इस तरीके से पुराने जितने भी फटे पुराने कपड़े होते हैं जो बिल्कुल यूज़ेबल नहीं होते, किसी को देने लायक भी नहीं होते, उसमें चाहे चुन्नी हो, दुपट्टा हो, टी शर्ट हो, किसी भी तरह के कपड़े हो, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक शॉपिंग बैग लेना है। देखिए शॉपिंग बैग तो हर किसी के घर में होता ही है और उसमें आपको इस तरीके से कपड़ों को तय लगा के अच्छे से डाल देना है, जितने भी पुराने कपड़े आप डालना चाहते हैं। तो कोई भी फटे पुराने कपड़े आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से टाइटली इसे आपको फिल करना है, पूरा एंड तक फिल नहीं करना है, ऊपर की तरफ से थोड़ा सा छोड़ देंगे हम। ये देखिए चुन्नी पुरानी वो भी मैंने डाल दी। तो अच्छे से हमने फ्लैट बिछा लिया इसे। अब ये जो एक्स्ट्रा है इसे अंदर की तरफ को फोल्ड कर लीजिए और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे कॉर्नर पे इसके पूरे पे हम इसे सिल देंगे। देखिए तो सुई और धागे से हम पूरा इसे स्टिच कर लेंगे। तो ये बहुत ही सुंदर बनने वाला है, इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए ये मैंने इसे सिल लिया। अब हम इसके लिए बना लेते हैं एक प्यारा सा कवर। तो कवर बनाने के लिए कोई भी पुरानी बेडशीट लीजिए, वो आपको किस हिसाब से लेनी है वो भी बता देती हूँ। तो जो हमारा ये पिल्लो बन के रेडी हुआ है, इसे इस तरीके से देखिए एक्स्ट्रा आना चाहिए फोल्ड में, ये देखिए, और नीचे की तरफ से भी साइडों से सिलाई के लिए मार्जिन आना चाहिए। अब आपको करना क्या है वो बता देती हूँ। तो देखिए जो बीच वाला हिस्सा है यहाँ पे पहले आपको इसे अंदर की तरफ को फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से दोनों तरफ हम फोल्ड करके इस पे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने लगा ली है दोनों तरफ सिलाई। अब इसे इस तरीके से बिठाना है और यहाँ पे एक तरफ आप पिन लगा लीजिए और पिन लगाने के बाद पिल्लो को हम आराम से दूसरी तरफ से निकाल लेंगे बाहर। तो हमारे पास साइज़ आ गया। अब दोनों साइड में इसके सिलाई लगा लीजिए। तो मैंने सिलाई लगा ली और ये हमारा पिल्लो कवर रेडी हो गया। देखिए तो एक सॉफ्ट सा पिल्लो और पिल्लो कवर फ्री में हमारा घर पे ही रेडी हो गया। तो इस तरीके के पिल्लो अगर आप मार्केट में लेने जाते हैं तो बहुत महंगे मिलते हैं, पाँच और दस, पाँच का जो सेट मिलता है। तो आप इसी तरीके से देखिए कपड़ों से घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं आइडिया नंबर थ्री की तरफ। इसमें मैं यूज़ करने वाली देखिए इस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स या हम रेडीमेड कपड़े खरीदते हैं, हमें फॉर्म निकलती है, तो इसी फॉर्म का मैं यूज़ करने वाली हूँ। और इसमें एक और नई ट्रिक है, अगर आपकी सिलाई मशीन इस तरीके के फॉर्म पे नहीं लगती है तो भी आप इस फॉर्म को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। कपड़े का एक पीस लेना है, ये मैंने लिया है twenty six inch into twenty two inch. अब आपको इसे फोल्ड करना है। फोर फोल्ड करने के बाद आपको इस तरीके से इसे कॉर्नर्स बनाना है। सिक्स बाय सिक्स इंच का मैंने देखिए कट लगा लिया। कट लगाने के बाद इसे ओपन करना है। सेम साइज़ की लाइनिंग लेनी है। लाइनिंग को नीचे की तरफ रखना है। चारों तरफ आपको सिलाई लगा लेनी है। तो चारों तरफ सिलाई लगा ली, एक तरफ से हमने इसे ओपन छोड़ दिया है। साइडों से पूरा कट कर लिया। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद ये हमें फॉर्म लेनी है। फॉर्म के पीसेस हमें दो पीसेस लेने हैं देखिए। तो हम फॉर्म को इंसर्ट कर लेते हैं। तो देखिए मैं फॉर्म पे सिलाई नहीं लगा रही हूँ, तो बिना सिलाई लगाए भी आप इस फॉर्म का इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं अगर आपकी सिलाई मशीन इस तरीके की फॉर्म पे नहीं चलती। तो एक तरफ देखिए लंबाई में फॉर्म डाल ली, एक हमें इस तरीके से डाल लेना है लेंथ वाइज लंबा पीस, ये देखिए। उसके बाद आपको यहाँ से कर लेना है इसे फोल्ड और सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद ये हमारा इस तरीके से रेडी हो गया। अब साइड से आपको करना है सुई और धागे से, क्योंकि ये काफ़ी मोटा हो गया है और इसमें सिलाई मशीन अब आपकी नहीं चलेगी। तो हम सुई और धागे से चारों कॉर्नर से इसे देखिए बिल्कुल अच्छे से पक्का कर लेंगे। तो देखिए चारों कॉर्नर मैंने स्टिच कर लिए हैं। अब हम इसे कर लेते हैं सीधा और बनाते हैं इसके लिए हैंडल। तो हैंडल बनाने के लिए देखिए इस तरीके से दो पीसेस लिए हैं सेवन बाय थ्री इंच के। उसे आपको फोल्ड करना है और दो हैंडल रेडी कर लेने हैं और इस तरीके से सुई और धागे से आपको अटैच कर लेने हैं। तो देखिए ये हमारा बैग बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसमें मैंने इस ढेर सारे कपड़े रख लिए हैं। तो देखिए फ्री ऑफ कॉस्ट बना है और जो कपड़े से निकलने वाली फॉर्म है उसका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी सिलाई मशीन इस तरीके की फॉर्म पे नहीं चलती तो भी आप ये वाली फॉर्म का यूज़ कर सकते हैं। तो ढेर सारे कपड़े स्टोर करने के लिए आप इस आइडिया को ट्राई कर सकते हैं। तो I hope आपको आइडिया पसंद आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर फोर। तो देखिए कपड़े के दो पीसेस लिए हैं मैंने, रेक्टेंगल पीसेस हैं 12.5 इंच इंटू 12.5 इंच। तो कोई भी दो पीसेस ले सकते हैं आप कॉम्बिनेशन में। उसके चारों तरफ आपको सिलाई लगानी है। उसके बाद इस तरीके से तिरछा निशान लगा लेना है दोनों तरफ। ये देखिए अब इसे हम कट कर लेंगे। तो पहले छोटा सा नोच लगाना है यहाँ पे, हल्का सा कट, और उसके बाद इसी निशान के ऊपर आपको इसे कट कर लेना है। ये देखिए तो बहुत इजी है और बहुत सुंदर ये बनने वाला है। तो देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन बन गया। अब टॉप स्टिच लगा लीजिए इसके ऊपर चारों तरफ, और ये जो साइड से थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा है इसे कट कर लीजिए। अब बैक साइड का कट करने के लिए सेम साइज़ लिया है, सिर्फ एक तरफ से 5.5 इंच एक्स्ट्रा लेना है। फिर इस वाले कपड़े को बीच में से कट करके आपको अलग कर लेना है। उसके बाद आपको कर लेना है यहाँ से फोल्ड दोनों तरफ से। फोल्ड करने के बाद जो हमने बनाया है उसके ऊपर रख के हम सिलाई लगाएंगे। तो ये ले लिया सीधी तरफ अंदर की तरफ।
दोनों तरफ रखते हुए चारों तरफ सिलाई लगा लीजिए। तो बस ये हमारा देखिए सिर्फ दो मिनट में बनके बिल्कुल रेडी हो गया और कितना सुंदर डिज़ाइन लग रहा है। तो कोई भी दो कलर के आपके पास कपड़े पड़े हों, उस कपड़ों का यूज़ करके आप घर पे ही देखिए सुंदर सा डिज़ाइन घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया की तरफ चलते हैं, आइडिया नंबर फाइव। तो ये वाला आइडिया भी आपको बहुत पसंद आने वाला है। मैं यूज़ करने वाली देखिए जो बेडशीट्स आती हैं उसमें हमें इस तरीके के पॉलीथीन बैग्स मिलते हैं जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी होती है। तो इसी का मैं यूज़ करने वाली हूँ, वो भी बिना सिलाई मशीन के। तो आपको करना क्या है, देखिए जस्ट इसे फोल्ड करना है और जहाँ से बंद वाली तरफ है वहाँ से छोटा सा कट लगा लेना है। ये देखिए ये मैंने लगा लिया छोटा सा कट और अब हम इसे यूज़ करेंगे एज अ हमारा बैग की तरह। तो कई बार कुछ कपड़े वगैरह हमारे इस तरीके के होते हैं जो हम कभी-कभी डालते हैं और पड़े-पड़े उनमें धूल मिट्टी चढ़ जाती है, तो हम इन्हें हैंग करके रखते हैं कहीं भी। तो अगर आप इस तरीके के पॉलीथीन बैग्स में हैंग करके रखेंगे तो ये गंदे भी नहीं होंगे और आपको विजिबल भी रहेगा कि आपने कौन-कौन से कपड़े कौन से बैग में रखे हैं। तो इस तरीके के ट्रांसपेरेंट बैग का आप यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वाला आइडिया भी पसंद आया होगा, क्योंकि ये तो बिना सिलाई मशीन के है और कोई भी इस आइडिया को यूज़ कर सकता है। देखिए और कितने अच्छे से विजिबल है और बिल्कुल भी साड़ी या साड़ी सूट कुछ भी गंदा नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया बताती हूँ। तो नेक्स्ट आइडिया के लिए देखिए इस तरीके से रेक्टेंगल पीस लिया है थर्टी थ्री इंच और ऐसे है ये थर्टी फाइव इंच। अब आपको क्या करना है, इसे हमें पहले शेप देनी है। तो थर्टी फाइव इंच वाली तरफ से मैंने इसे फोल्ड कर लिया वन फोल्ड और उसके बाद एक और फोल्ड कर लिया टू फोल्ड। अब हमें इसे शेप देनी है। कितने इंच पे निशान लगाना है, यहाँ से आपको निशान लगाना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे, उसके बाद यहाँ से five by one fourth inch पे, और इन निशानों को आपको आपस में मिला लेना है। फिर इसे सीधा मिला लीजिए और उसके बाद बस हल्की सी इसे शेप दे दीजिए। ये देखिए राउंड शेप, तो ये आ गई हमारी शेप। बस अब इसी शेप में हम इसे कट कर लेंगे जो हमने निशान लगाया है। तो ये कट हो गया। अब हमें चाहिए एक लाइनिंग का पीस। तो सबसे नीचे रखेंगे हम राइस बैग। तो देखिए मैंने रख लिया है। सबसे नीचे मैंने रखा है राइस बैग सेम साइज़ का कट करके। बीच में मैंने रखी है लाइनिंग और उसे अच्छे से पिन अप कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इसके चारों तरफ आपको सिलाई लगानी है। तो ध्यान रखना है दोनों सीधी तरफ अंदर की तरफ और उसके बाद राइस बैग, फिर लगानी है सिलाई और एक तरफ से हम इसे छोड़ देंगे। तो देखिए मैंने लगा लिया इस पर अच्छे से पूरे पे सिलाई, एक तरफ से छोड़ दिया है, यहाँ से हम इसे सीधा कर लेंगे। तो सारी पिंस निकाल लीजिए, उसके बाद छोटे-छोटे नोचेस लगा दीजिए और छोटे-छोटे नोचेस लगाने के बाद इसे यहाँ से पूरा सीधा कर लीजिए।
तो देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये हमारा पीस रेडी हो गया और इसके ऊपर मैंने टॉप स्टिच लगा दिया और बीच में भी मैंने सिलाइयाँ लगा दी हैं। तो ये हमारा इस तरीके से रेडी हो गया है। अब हमें इसमें लगानी है वेलक्रो। तो किसी भी एक तरफ आप इस तरीके से देखिए वेलक्रो को अटैच कर सकते हैं। तो ये मैंने वेलक्रो को अटैच कर लिया। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर के लिए हमें एक पॉकेट बनानी है ताकि हमारे जो कपड़े वगैरह बिल्कुल ठीक से रहे, उनकी तय ख़राब ना हो। तो 12.5 इंच इंटू 15 इंच का मैंने ये पीस लिया है, सिंगल पीस है। इसे एक तरफ से आपको फोल्ड कर लेना है और सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद इसे यहाँ पे बीच में सेंटर में रखना है और तीनों तरफ से फोल्ड करते हुए देखिए इस तरीके से आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है पूरे पे। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे आपको सेम साइज़ का एक कार्डबोर्ड लेना है और कार्डबोर्ड को इंसर्ट कर लेना है। तो इससे हमारा बेस बिल्कुल स्टिफ रहेगा। ये देखिए, अब जितने भी आपकी प्रेस किए हुए कपड़े हैं, शर्ट है, पैंट है, वो आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए वो मैं बता देती हूँ कैसे। तो बिल्कुल बेस हमारा स्टिफ हो गया है, तो कपड़ों वगैरह की तय वगैरह बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो जो भी कपड़े आप रखना चाहते हैं इसमें, सूट, शर्ट, टी शर्ट्स, वो आराम से देखिए इस तरीके से फोल्ड करके रख सकते हैं और बस आपको ये फ्लैप को देखिए इस तरीके से बंद कर देना है। तो मैंने एक तरफ वेलक्रो लगाई है, ये देखिए। तो ये हो गया हमारा बिल्कुल पैक। अब आप इसे अलमीरा में बाहर कहीं भी रख के इस ऑर्गेनाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। बेस बिल्कुल स्टिफ है, आपके कपड़े अंदर की तय बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो I hope आपको ये वाला आइडिया भी बहुत पसंद आया होगा। आपको जो भी आइडिया पसंद आता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा आइडिया अच्छा लग रहा है। तो देखिए आप थोड़े कम कपड़े भी रख सकते हैं और इसमें ज़्यादा कपड़े भी रख सकते हैं। तो इसका फ्लैप एडजस्टेबल है, ये देखिए, तो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो ये जो नेक्स्ट आइडिया है छोटा सा है लेकिन बहुत काम का आइडिया है। तो इसमें क्या है, देखिए हम इस तरीके से प्रेस करके कपड़े रखते हैं। तो क्या होता है कि जब हमें यूज़ करना होता है तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से क्रीज सी बन जाती है और हमें इसे दोबारा से प्रेस करना पड़ता है। तो इसी से बचने के लिए एक बहुत ही अच्छा आइडिया लेके आई हूँ आपके पास। तो जो सिल्वर फॉइल के अंदर रोल होता है वो लेना है आपको, उसे सेंटर में से कट कर लेना है। देखिए इस तरीके से जैसे मैंने कट किया है, और फिर इसको रोल को आपको डाल लेना है इस हैंगर में। तो छोटा सा आइडिया है लेकिन बहुत काम आएगा आपके, और आपको बार बार कपड़े प्रेस भी नहीं करने पड़ेंगे। ये देखिए, तो ये डाल लिया। अब आप इसमें पैंट को अपनी हैंग कर लीजिए। ये देखिए, तो इसके ऊपर की तरफ देखिए ये राउंड सा हो गया और बिल्कुल भी क्रीज नहीं बनेगी और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे कुछ आइडियाज़। तो I hope आपको सारे आइडियाज़ अच्छे लगे होंगे। फिर भी कमेंट करके बता दीजिएगा कि कौन से वाला आइडिया अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.